जय हिंद। आपके अपने चैनल न्यू स्टडी 24 के brahmastra series में आज हम biology के चार छोटे छोटे टॉपिक ग्रंथियां, प्रजनन, उत्सर्जन और ज्ञानेंद्रिया के बारे में बताएंगे और बताएंगे कि BPSC दरोगा एंड अदर कंपटीशन में कितना मार्क का पूछा जाता है। यदि आप वीडियो को स्किप करते हैं तो आपको कहीं ना कहीं ये टॉपिक दिक्कत दे सकता है, तो इसीलिए आप वीडियो को स्किप ना करें और लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है। साथ ही brahmastra series का आप प्लान समझिए। पहला वीडियो गाइड वीडियो जो आप अभी देख रहे हैं उसमें क्वेश्चन बैंक और सिलेबस का पूरा एनालिसिस करके बताते हैं। सेकेंड वीडियो चार बजे जो प्रोवाइड करवाते हैं वो टेस्ट वीडियो है जो टॉपिक वाइज है, जिससे कि आप छोटी छोटी कमी को सही कर सकते हैं। और लास्ट में जो वीडियो देते हैं वो एक्सप्लेनेशन वीडियो, एक्सप्लेनेशन वीडियो के माध्यम से आज पूरे टॉपिक को पूरा एक्सप्लेन करके बताते हैं कि आपको ये टॉपिक में क्या-क्या इंपॉर्टेंट है, आपको क्या-क्या पढ़ना चाहिए। तो आप सभी वीडियो को आप देखिए और उस वीडियो से अपनी पढ़ाई को और आगे बढ़ाइए। देर न करते हुए टॉपिक को प्रारंभ करते हैं। पहला टॉपिक ग्रंथियाँ। अब सबसे पहले देखिए कि ग्रंथियाँ में आपको क्या सब पढ़ना है। ग्रंथियाँ कितने प्रकार के होता है? तो ग्रंथियाँ तीन प्रकार के होते, होते हैं। एक होता है अंतःस्रावी ग्रंथि, बाह्यस्रावी ग्रंथि और मिश्रित ग्रंथि। अब एंजाइम का स्राव किस ग्रंथि से होता है, हार्मोन्स का स्राव किस ग्रंथि से होता है, कौन सा ऐसा ग्रंथि है जिसमें हार्मोन्स और एंजाइम दोनों का स्राव होता है। तो आप ये टॉपिक तो समझ गए ग्रंथियां। आप ग्रंथियां से यहीं से पढ़ना है, क्या करना है, ग्रंथियां से यही सब पढ़ना है। इसके बाद आप चलिए सबसे पहले प्रजनन। प्रजनन में आपको क्या सब पढ़ना है। प्रजनन में देखिए तो प्रजनन दो प्रकार के होता है, एक होता है लैंगिक और एक अलैंगिक। अलैंगिक प्रजनन जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, विखंडन, मुकुलन और कायिक जनन। तो ये तीन प्रकार के जनन होता है, उसके बारे में कौन सा जनन किसमें होता है ये देख लीजिए। और लैंगिक जनन होता है उसमें नर एवं मादा, या ऐसे जानवर जिस जिसका मतलब मादा ऑर्गन्स और नर ऑर्गन्स आपस में भाग लेते हैं। इसमें जो पढ़ना है आपको पढ़ना है जनन क्रिया में कौन-कौन से अंग भाग लेते हैं, उनका क्या नाम है, और मासिक धर्म देख लीजिएगा। तो रिप्रोडक्शन सिस्टम में आपको इतना पढ़ना है, मतलब प्रजनन में आपको इतना चीज पढ़ना है। प्रजनन के बाद जो आप टॉपिक है वो उत्सर्जन। अब समझिए उत्सर्जन, उत्सर्जन सीधा सा बात होता है, मतलब जो चीज़ शरीर में अपशिष्ट बच गए उसको बाहर निकालना। तो हमारे शरीर के कौन-कौन से ऑर्गन होते हैं जो उत्सर्जन का काम करते हैं।
तो उत्सर्जन का काम क्या करता है? त्वचा। त्वचा उत्सर्जन में क्या करता है? तो पसीना निकालते हैं। त्वचा के बाद फेफड़ा, फेफड़ा क्या करते हैं? जो विषैले वायु होते हैं जैसे कार्बन डाइऑक्साइड या अन्य वायु, उसको क्या करते हैं? बाहर निकालते हैं। वृक्क और यकृत, इसके बारे में देखना है और इससे कौ-, कौन से अपशिष्ट पदार्थ कैसे निकलता है इसके बारे में आप क्या कर लीजिए, इस टॉपिक में पढ़िए। और आपको ज्ञानेंद्रिया समझिए, ज्ञानेंद्रिया में आपको क्या सब पढ़ना है, तो ज्ञानेंद्रिया जिससे हमें ज्ञान की अनुभूति हो, ऐसा ऑर्गन्स जिससे हमको ज्ञान की प्राप्ति हो। तो आपको, आपको ज्ञान की किस किस चीज़ से प्राप्ति होता है? जैसे कि आँख से किसी चीज़ को देखते हैं तो पहला हो गया आँख, दूसरा हो गया कान, नाक से सूंघते हैं तो नाक, तीसरा नाक हो गया, चौथा जीभ। आप कोई चीज़ खाए तो खाना का टेस्ट पता चलता है ना, मतलब वो वहाँ से भी तो ज्ञान हो रहा है, मीठा है, खट्टा है, कड़वा है, तीता है, तो ज्ञान का पता होता है। उसमें भी स्वाद कलिका आपको पीछे वीडियो में बताए थे, स्वाद कलिका आप देख लीजिएगा, आगे का मीठा होता है, फिर जस्ट उसके बाद नमकीन होता है, जस्ट उसके पश्च भाग खट्टा होता है, इसके बाद कड़वा होता है। तो आप चारों भाग देख लिए। इसके बाद जो आपको देखना है वो है त्वचा। त्वचा भी एक क्या करता है, आप तो, त्वचा भी हमको ज्ञान का अनुभूति कराता है। जैसे हवा चल रहा है, त्वचा क्या वो आंख से दिखता है हवा? नहीं ना, वो त्वचा को महसूस होता है। जैसे जिसके पास आंख नहीं होता तो वो क्या करता है, उंगली से छू के पता करता है, मतलब छूटा किसे है, त्वचा। और त्वचा के भी दो प्रकार होता है, बाहरी भाग और उसका अं-, अंदर भाग, तो उसका नेम और इसका क्या उपयोग है हम आपको पहले ही बता दें। ये टॉपिक biology का जो है उसमें उपयोग को आप इग्नोर नहीं कीजिएगा, जहाँ से भी इसमें जो क्वेश्चन पूछता है वो उपयोग से ही पूछता है। ये चार टॉपिक जो है, ग्रंथियाँ, प्रजनन, उत्सर्जन और ज्ञानेंद्रियाँ, इस टॉपिक मिला के आपको एक से दो मार्क BPSC में मिलने वाला है। यदि आप दरोगा का एग्जाम देते हैं तो वहाँ एक मार्क मिलेंगे, और कोई भी अदर कंपटीशन का आप यदि एग्जाम देते हैं तो वहाँ एक न एक मार्क आपको मिलेगा। तो ये टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण है, आप इसे काफ़ी गहनतापूर्वक पढ़ें। साथ में आपको हम बता दें कि यदि आप BPSC से रिलेटेड कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, जैसे BPSC ऑडिटर, BPSC AO, BPSC CDPO, आप कोई भी एग्जाम देते हैं तो सभी एग्जामों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसीलिए आप ये टेस्ट वीडियो तो आप जरूर ही दीजिए। टेस्ट वीडियो के साथ गाइड वीडियो गाइड वीडियो भी देखिए, जिससे कि आपको ये समझ में आए कि आपको कितना पढ़ना है और कितना नहीं पढ़ना है, कौन कौन सी चीज़ ऐसा है, क्योंकि ज्ञान के लिए कमी नहीं है, अथाह बहुत सारा ज्ञान है, एक बुक नहीं है, बहुत सारे बुक है, आपको पढ़ने के लिए भी बहुत है, लेकिन आपको बहुत पढ़ना थोड़ी है, आपको वही चीज़ पढ़ना है जो एग्जाम में आ रहा है। हम वही चीज़ बता रहे हैं जो एग्जाम में पूछा जाता है, क्योंकि आपको BPSC पास करना है, आपको दरोगा बनना है, तो आप क्या कीजिए, देर न करते हुए आप तो देखिए ही, आपके जितने भी सगे संबंध हो या आपके जानने वाले हो, आपके फ्रेंड हो, सभी के पास शेयर करते रहिए। यदि अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन दबाना न भूलें, क्योंकि नोटिफिकेशन वहीं से जाएगा। यदि आप बेल आइकन ऑन करके रखते हैं तो आपका नोटिफिकेशन जाते रहेगा, जिससे जिससे आपको पता चलेगा और आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर पाइएगा। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।